Hello friend, welcome to my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं मिक्स वेज की सब्ज़ी। जैसे होटल रेस्टोरेंट में हम लोग मिक्स वेज की सब्ज़ी खाते हैं, वैसे ही सब्ज़ी हम आज घर पे बनाएँगे, वो भी सिंपल तरीक़ों से, लेकिन टेस्ट बहुत ही अच्छा होगा। चलिए शुरू करती हूँ इस रेसिपी को बनाना। यहाँ पर मैंने बीन्स ली हूँ, बीन्स को मैं ऐसे पीसेस में कट कर लिया। यहाँ पर गोभी ली हूँ, गोभी को भी मैं ऐसे पीसेस में कट कर लिया। आलू ली हूँ, शिमला मिर्च ली हूँ और गाजर। गाजर को भी मैंने ऐसे पीसेस में कट कर लिया। और पनीर ली हूँ, पनीर को भी मैं इसी पीसेस में कट कर लिया हूँ। अब चलती हूँ नेक्स्ट प्रोसेस पे। यहाँ पर मैंने गैस पे कढ़ाई बैठा दी हूँ और कढ़ाई पे मैं थोड़ी सी रिफाइंड ऑयल डाली हूँ। ऑयल को अच्छी तरह से गर्म होने दूँगी। अब मैं डालूँगी एक चम्मच जीरा, साथ ही साथ हम डाल देंगे अदरक, लहसुन, प्याज और टमाटर। इसे थोड़ा सा चला लेंगे एक मिनट तक। साथ ही साथ हम डाल देंगे इसमें दो सूखी मिर्च, थोड़ी सी काजू और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम थोड़ी सी पानी डालेंगे। अब इनको हम उबालने देंगे कवर लगाकर पाँच मिनट तक। और गैस का मैं लो टू मीडियम रखी हूँ मैं। अब मैं कवर निकाल लेती हूँ। देखिए पानी ज़्यादा नहीं है, थोड़ी सी पानी है, ऐसे ही हमें चाहिए। अब मैं इसे ठंडा होने के बाद ग्राइंड कर लूँगी। ध्यान दीजिएगा कि ठंडा होने के बाद ही ग्राइंड कीजिएगा मिक्सी में। पहले हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। जब तक ठंडा हो रहा है तब तक हम नेक्स्ट तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई पे रिफाइंड ऑयल डाल दी हूँ। ऑयल को भी अच्छी तरह से गर्म होने दूँगी। अब मैं बटर डाल दूँगी थोड़ी सी। बटर देने से क्या होता है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहे तो बटर को स्किप भी कर सकते हैं। अब बटर जैसे ही मेल्ट हो जाए, अब इसमें हम डाल देंगे दो इलायची, दो लौंग, दो तेज़पत्ता और इसे एक बार चला लेंगे। अब मैं सारे वेजिटेबल्स को डाल दूँगी। सारे वेजिटे को वेजिटेबल्स को मैंने डाल दिया है सैलो फ्राई होने के लिए। अब मैं शिमला मिर्च डाल दूँगी और बीन्स भी डाल दूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देती हूँ। हमें हल्का सा सैलो फ्राई करना है और गैस का फ्लेम मैंने लो टू मीडियम रखी हूँ। ज़्यादा फ्राई हमें नहीं करना है। अब हम कवर निकाल लेते हैं।
देखिए हल्का सा फ्राई हो चुका है। अब इसमें मैं डाल दूँगी पनीर। आप चाहे तो पनीर को हल्का सा फ्राई करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही डालती हूँ और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और थोड़ी देर और चलाती रहूँगी। अब इसमें मैं डाल दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च तीखा कम होता है, एक चम्मच गरम मसाला और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अब इसमें मैं डाल दूँगी जो मैंने पीस लिया था टमाटर, अदरक, लहसुन को, उसे डाल दूँगी। थोड़ी सी पानी डाल दूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ और थोड़ी देर चलाती रहूँगी जब तक मसाला अच्छी तरह से भून ना जाए। थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डालूँगी, थोड़ी सी धनिया का पत्ते और यहाँ पर मेरे पास मलाई था उसे मैं डाल दी हूँ। ये टोटल ऑप्शनल है, आप चाहे तो फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर दोनों में से अगर कुछ भी नहीं है तो कुछ भी नहीं डाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आता है इसीलिए मैंने डाली हूँ। और मलाई सबके घर में होता है। अब कवर लगाकर थोड़ी देर रुकेंगे। अब मैं कवर निकाल लेती हूँ। देखिए मसाला अच्छी तरह से भून चुका है और कलर भी चेंज हो चुका है। अब इसमें मैं थोड़ी सी पानी डालूँगी और कवर लगाकर हम थोड़ी देर और रुकेंगे। दो हरी मिर्च डाल दूँगी तोड़कर। अब हम कवर लगाकर थोड़ी देर और रुकेंगे। कवर निकाल लेती हूँ। हम लोग का मिक्स वेज का सब्जी तैयार है। अब हम गैस बंद करके इसे सर्व कर लेंगे। आप ऐसे ही घर पे एक बार ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.